Hello friends, welcome to my channel visa guide. Visa guide देखने वाले आपसे फ्रेंड्स का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, अभी तक मैं दो वीडियो बना के डाल चुका हूँ। एक वीडियो मैंने आपको बताया था कि अगर आप Indian Passport होल्डर हैं तो कौन-कौन सी कंट्री है जहाँ पर आपके पास केवल पासपोर्ट होना चाहिए, वीज़ा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप उस कंट्री में जाके Visa On Arrival ले सकते हैं। बस आपके पास आपको वहाँ जाने के लिए कुछ पेमेंट आपको देना पड़ेगा एयरपोर्ट पे। कुछ कंट्री में आपको Visa On Arrival की फ़ीस देना पड़ेगा और कुछ कंट्री में आपको ऐसे ही वीज़ा मिल जाएगा। तो मैंने दो वीडियो बनाया। एक वीडियो मैंने आपको बताया कि कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ पर आपके पास खाली पासपोर्ट होना चाहिए, होटल का बुकिंग होना चाहिए और कुछ कैश होना चाहिए, क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड होना चाहिए। आप उस कंट्री में जाके ट्रैवल कर सकते हैं। वहाँ पर आपको एडवांस वीज़ा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो country visa visa not required है, वहाँ पर आप जा सकते हैं, घूम सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं। और उसमें एक, एक टाइम होता है थर्टी डेज़, नाइन्टी डेज़, इतने दिन के लिए आप वहाँ पर स्टे कर सकते हैं। हर कंट्री का अपना अलग अलग है, किसी कंट्री में थर्टी डेज़, किसी कंट्री में नाइन्टी डेज़। तो आप किसी भी कंट्री में विजिट कर रहे हैं, देख लीजिए कौन सी कंट्री आपको Visa Not Required है और कौन सी कंट्री में आपको कितने दिन के लिए आपको स्टे टाइम मिल रहा है। जैसे कि मॉरिशस, मॉरिशस में आप सिक्सटी डे तक आप वहाँ पर स्टे कर सकते हैं। तो ये कंट्री Visa Not Required है। तो इस तरीके से मैंने आपको बताया कौन कौन सी कंट्री Visa Not Required है और मैंने आपको ये भी बताया कि कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ पर आपको Visa On Arrival मिल जाएगा अगर आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है तो। तो कौन कौन सी कंट्री है जहाँ पर आपको Visa On Arrival मिलेगा, ये सारा इन्फॉर्मेशन मैंने सेकंड वीडियो में बनाया था। अगर आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन के लिंक, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप क्लिक करके पार्ट वन और पार्ट टू आप देख सकते हो। ये पार्ट थ्री है, इसमें मैं आपको बताऊंगा कौन कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ पर आपको आप ई वीज़ा लेके आप उस कंट्री में ट्रेवल कर सकते हैं, उस कंट्री में आप जा सकते हैं, घूम सकते हैं। तो इस पर मैं सारा अपडेट दूंगा और एक एक चीज़ आपको बहुत ही क्लियरली बता दूंगा। तो अगर आपके फ्रेंड्स हैं या फिर कोई आपका दोस्त है जो घूमना चाहता है, जो ट्रैवलर है, जिसको बाहर जाना है घूमने के लिए, उसको आप ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। तो ई वीज़ा होता है क्या? ई वीज़ा कोई कंट्री है जिसने, जिसने जिसका वीज़ा पॉलिसी है, उसमें Indian Passport होल्डर को ई वीज़ा पॉलिसी में आता है। तो अगर कोई कंट्री हमें ई वीज़ा देता है तो उसके लिए हमें ऑनलाइन एप्लीकेशन करना पड़ेगा, हमें एम्बेसी जाने की ज़रूरत नहीं है, हमें कॉन्सुलेट जाने की ज़रूरत नहीं है। हम लैपटॉप, लैपटॉप, कंप्यूटर, टैबलेट से ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं और जो वीज़ा है वो हमें ईमेल के ज़रिए मिल जाएगा, उसका प्रिंट आउट निकाल के हम ट्रैवल कर सकते हैं। तो अब वो डिपेंड करता है कि उस कंट्री ने हमें वीज़ा दिया कि नहीं दिया, वो उसके ऊपर है, लेकिन अगर उसने वीज़ा दे दिया तो हम ट्रैवल कर सकते हैं। तो ई वीज़ा का बेनिफिट ये है कि ई वीज़ा का बेनिफिट ये है कि आपको एम्बेसी नहीं जाना है, आपको वी एफ एस नहीं जाना है, आपको किसी एजेंट के पास नहीं जाना है, आप डायरेक्ट खुद एप्लीकेशन कर सकते हो और बहुत ही सिंपल प्रोसेस होता है। अगर ये है जो हमें, जो इंडियंस को ई वीज़ा प्रोवाइड कराता है, अगर आप उस, उस कंट्री का ई वीज़ा एप्लीकेशन करोगे तो बहुत ही ईजिली आपको मिल जाता है। अगर आपको वीज़ा मिल गया तो आप उसका प्रिंट आउट निकाल के होटल बुकिंग करके और इंश्योरेंस लेके आप वहाँ जाके ट्रैवल कर सकते हो। अभी कोविड चल रहा है तो इंश्योरेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी भी कंट्री में आप जा रहे हो तो इंश्योरेंस करा के ही जाइए।
कोविड उसमें इंक्लूडिंग होना चाहिए। तो अब मैं बात करता हूँ कौन कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ पर आप ई वीज़ा ले सकते हैं और वहाँ पर आप ई वीज़ा लेके आप जा सकते हैं। बात करता हूँ अंगोला की। अंगोला आप ई वीज़ा ले सकते हैं, ये एक अफ्रीकन कंट्री है और इस कंट्री ने भी हमें ई वीज़ा दिया है। Antigua Barbuda electronic entry visa देता है, आप चाहो तो इसका भी वीज़ा आप ले सकते हो। आर्मेनिया ई वीज़ा भी है, वीज़ा ऑन अराइवल भी है, लेकिन आप आर्मेनिया का ई वीज़ा लेके जाइए, ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। ऑस्ट्रेलिया की बात करूँ तो ऑस्ट्रेलिया में online visitor visa E six hundred है, इसको आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है। आप चाहो तो खुद कर सकते हो या आप चाहो तो वी एफ एस के ज़रिए भी कर सकते हो। तो ऑस्ट्रेलिया भी हमें ई वीज़ा देता है ई सिक्स हंड्रेड, इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। अगर आपको ट्रांजिट वीज़ा चाहिए ऑस्ट्रेलिया का तो भी आप ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हो। अज़रबैजान की बात करूँ तो अज़रबैजान भी ई वीज़ा दे रहा है थर्टी डेज़ के लिए। आप चाहो तो ई वीज़ा ले सकते हो, चाहो तो आप ऑन अराइवल भी जा सकते हो। बहरीन भी हमें ई वीज़ा दे रहा है नाइन्टी डेज़ के लिए, आप चाहो तो एक साल का भी दे सकते, बहरीन दे सकता है। डिपेंड करता है एप्लीकेशन के ऊपर और हाई कमीशन के ऊपर कि वो आपको कितने दिन के लिए देता है। तो आप चाहो तो बहरीन का भी ई वीज़ा आप ले सकते हो। उसके बाद है आपका बेनिन। बेनिन में भी आपको ई वीज़ा मिल रहा है थर्टी डेज़ के लिए, आप यहाँ पर भी जाके ट्रैवल कर सकते हो। उसके बाद आपका कंबोडिया, आप चाहो तो कंबोडिया का ई वीज़ा निकाल लो या फिर अगर आप चाहो तो वीज़ा ऑन अराइवल ले सकते हो। दोनों ही फैसिलिटी उपलब्ध है। अगर आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है तो आप कंबोडिया भी जा सकते हो, घूम सकते हो। अगर मैं आइवरी कोस्ट की बात करूँ तो अगर मैं आइवरी कोस्ट की बात करता हूँ तो आइवरी कोस्ट भी आपको थ्री मंथ का ई वीज़ा देता है, आप आइवरी कोस्ट भी घूम सकते हो। जिबूती की बात करूँ, जिबूती भी आपको थर्टी वन डेज़ के लिए वीज़ा ई वीज़ा दे रहा है, आप चाहो तो जिबूती का भी ई वीज़ा ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हो और ई वीज़ा का जो आपको कॉपी मिल जाता है उसको आप लेके ट्रैवल कर सकते हो जिबूती। ये एक अफ्रीकन कंट्री है और बहुत ही खूबसूरत कंट्री है। इथोपिया, इथोपिया भी हमें ई वीज़ा दे रहा है नाइन्टी डेज़ के लिए, आप चाहो तो ई वीज़ा लेके ट्रैवल कर सकते हो या आप चाहो तो वीज़ा ऑन अराइवल भी ले सकते हो। उसके बाद आपका गैबन, गैबन में भी आपको ई वीज़ा मिलेगा वन मंथ के लिए, आप चाहो तो वीज़ा ऑन अराइवल ले सकते हो या आप चाहो तो ई वीज़ा ले सकते हो। ये भी एक अफ्रीकन कंट्री है। जॉर्जिया की बात करता हूँ, जॉर्जिया भी आपको ई वीज़ा दे रहा है थर्टी डेज़ के लिए, आप जॉर्जिया जा सकते हो, ये जा सकते हो ई वीज़ा लेके। और जॉर्जिया का वीज़ा कैसे अप्लाई करना है इसकी वीडियो मैंने बना के डाल रखा है, आप चाहो तो वहाँ पे जाके देख सकते हो कि कैसे। उसके बाद मैं अगर बात करूँ गिनी की, तो गिनी अगर आप जा रहे हो तो आप वहाँ पर भी आपको ई वीज़ा मिल रहा है नाइन्टी डेज़ के लिए और वहाँ पर भी आप घूम सकते हो। उसके बाद आपका ईरान, ईरान हमें ई वीज़ा भी देता है, वीज़ा ऑन अराइवल भी देता है। सबसे अच्छा रहेगा आपके लिए कि आप ई वीज़ा ईरान का लेके जाइए, वीज़ा ऑन अराइवल में आपको ज़्यादा फीस देना पड़ सकता है। ई वीज़ा आपके लिए सही है। ई वीज़ा आप जब भी आप ईरान घूमना चाहते हैं तो आप ई वीज़ा लेके आप ईरान जा सकते हैं और घूम सकते हैं। कीनिया की बात करूँ, कीनिया अगर आप खाली कीनिया जा रहे हैं घूमने के लिए सबसे बेस्ट रहेगा आप ई वीज़ा निकाल लीजिए। और अगर आपको तीन कंट्री साथ में घूमना है, कीनिया के साथ साथ रुवांडा और युगांडा भी घूमना है, तो ईस्ट अफ्रीका टूरिस्ट वीज़ा लेके आप जाइए।
इसकी फ़ीस हंड्रेड यूएसडी है और इसमें आपको तीन कंट्री आप एक साथ विजिट कर सकते हो और इसकी रहेगा वो नाइन्टी डेज़ तक रहेगा, मल्टीपल आपका एंट्री रहेगा। तो अगर आपको तीन कंट्री साथ में घूमना है, तीनों कंट्री बॉर्डर शेयर है, आप चाहो तो बस से भी ट्रेवल कर सकते हो। तो आप ईस्ट अफ्रीका टूरिस्ट वीज़ा ही आप लीजिए, सबसे सही रहेगा आपके लिए अगर आप कीनिया जा रहे हो तो। उसके बाद आपका किर्गिस्तान, किर्गिस्तान भी हमें ई वीज़ा देता है। आप चाहो तो किर्गिस्तान भी ई वीज़ा लेके आप जा सकते हो, घूम सकते हो। लाओस भी आप जा सकते हैं, ये भी आपको ई वीज़ा दे रहा है, वीज़ा ऑन अराइवल दे रहा है अगर आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है तो। लेसोटो की बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको ई वीज़ा है, थर्टी डेज़ के लिए आप यहाँ पर भी जाके आप घूम सकते हो, ट्रैवल कर सकते हो। मलावी भी थर्टी भी नाइन्टी डेज़ के लिए आपको वीज़ा ई वीज़ा दे रहा है। आप चाहो तो मलावी का भी ई वीज़ा निकाल सकते हो, ऑनलाइन आपको एप्लीकेशन करना है, ई वीज़ा आप ले सकते हो। मलेशिया का भी ई वीज़ा है, आप चाहो तो इसको भी एप्लीकेशन करके आप ले सकते हो और मलेशिया थर्टी डेज़ के लिए हमें ई वीज़ा देता है, आप जाके वहाँ पे घूम सकते हो अगर आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है तो। तो आप मलेशिया भी जा सकते हैं, मलेशिया भी ई वीज़ा इंडियंस को देता है। अगर म्यांमार की बात करूँ तो म्यांमार में आपको वीज़ा ऑन अराइवल की भी फैसिलिटी है, ई वीज़ा की फैसिलिटी है और सबसे बेस्ट रहेगा कि आप म्यांमार जा रहे हैं घूमने के लिए तो ई वीज़ा आप ले लीजिए और ई वीज़ा से आप घूमिए, क्योंकि सबसे अच्छा रहेगा, वीज़ा ऑन अराइवल से ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आप ई वीज़ा के ज़रिए आप बॉर्डर भी क्रॉस कर सकते हो, आप जा सकते हैं बाय रोड। और अगर आपने वीज़ा ऑन अराइवल लिया है तो ये आपको केवल एयरपोर्ट पर ही मिलेगा। अगर पपुआ न्यू गिनी की बात करूँ तो ये भी आपको थर्टी डेज़ के लिए ई वीज़ा प्रोवाइड करा रहा है। पपुआ न्यू गिनी का भी वीज़ा आप ई वीज़ा आप ले सकते हो और पपुआ न्यू गिनी भी आप जा सकते हो, ट्रैवल कर सकते हो। आपका रसिया है, रसिया अगर आप जाना चाहते हो, घूमना चाहते हो तो सिक्सटीन डेज़ के लिए रसिया ई वीज़ा दे रहा है। फ़िलहाल आप नहीं ले सकते क्योंकि कोविड बहुत ज़्यादा है, तो भी आप स्टिकर वीज़ा लेके ही रूस जाइए। लेकिन रूस का भी आप ई वीज़ा ले सकते हैं सिक्सटीन डेज़ के लिए। रिवांडा में भी आप ई वीज़ा ले सकते हैं, आप चाहो तो ईस्ट अफ्रीका टूरिस्ट वीज़ा भी आप लेके जा सकते हो और साथ में कीनिया भी घूम सकते हो। इनका भी हमें ई वीज़ा दे रहा है, वीज़ा ऑन अराइवल दे रहा है। आप चाहो तो श्रीलंका का ई वीज़ा लेके जा सकते हो या फिर चाहो तो आप वीज़ा ऑन अराइवल भी ले सकते हो, डिपेंड करता है आपके ऊपर। तजिकिस्तान भी हमें ई वीज़ा दे रहा है, आप चाहो तो तजिकिस्तान का ई वीज़ा लेके आप जा सकते हो और इनका जो ई वीज़ा है वो सारे बॉर्डर पॉइंट से आप जा सकते हो, किसी भी बॉर्डर पॉइंट से आप जाके ई वीज़ा लेके आप जाके घूम सकते हो। तंजानिया भी ई वीज़ा दे रहा है, आप तंजानिया चाहो तो ई वीज़ा ले लो या वीज़ा ऑन अराइवल ले लो, दोनों फैसिलिटी दोनों फैसिलिटी है Indian Passport होल्डर के लिए। जो आपको सही लगता है वो आप कर सकते हैं। आप चाहें तो ई वीज़ा लेके जा सकते हैं, आप चाहो तो वीज़ा ऑन अराइवल ले सकते हैं। युगांडा भी हमें ई वीज़ा दे रहा है, आप चाहो तो युगांडा भी जा सकते हो ई वीज़ा के ज़रिए, या आप ईस्ट अफ्रीका टूरिस्ट वीज़ा आप ले सकते हो, ये भी सही है। ई वीज़ा की अगर बात करूँ तो यूक्रेन भी हमें दे रहा है ई वीज़ा, आप यूक्रेन भी जा सकते हो ई वीज़ा लेके, वहाँ पर भी आप घूम सकते हो। उसके बाद आपको उज़्बेकिस्तान, अगर आप उज़्बेकिस्तान जाना चाहते हो तो ये भी आपको थर्टी डेज़ के लिए आपको ई वीज़ा प्रोवाइड करा रहा है। आप ई वीज़ा आप ई वीज़ा लेके उज़्बेकिस्तान घूम सकते हो। बहुत ही खूबसूरत कंट्री है और बहुत ही अच्छा जगह है, यहाँ पर आप जाकर ट्रैवल कर सकते हो। अगर वियतनाम की बात करूँ तो वियतनाम भी इसने भी अभी स्टार्ट किया ई वीज़ा, आप चाहो तो ई वीज़ा लेके वियतनाम भी जा सकते हो, वियतनाम भी घूम सकते हो।
उसके बाद आपका जम्बिया, जम्बिया भी आप जा सकते हो, थर्टी डेज़ के लिए आपको ई वीज़ा मिलेगा, आप वहाँ पर घूम सकते हो और ट्रैवल कर सकते हो। जिम्बाब्वे की बात करूँ, जिम्बाब्वे में भी आपको ई वीज़ा भी ऑन अराइवल दोनों आपको मिलेगा, आप जो चाहो वो आप ले सकते हो। आपको थर्टी डेज़ के लिए आपको विजिट और बिजनेस वीज़ा आप ले सकते हो। तीन मंथ से आपको तीन मंथ तक के लिए आपको टूरिस्ट और बिजनेस वीज़ा आपको मिल सकता है जिम्बाब्वे का, तो आप जिम्बाब्वे भी जाके आप घूम सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया कि कौन-कौन सी ऐसी कंट्री है जहां हमें ई वीज़ा मिल रहा है। अगर आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है तो आप उन कंट्री में जाके आप ट्रैवल कर सकते हो, उन कंट्री में आपको घूम, उन कंट्री में आप जाके घूम सकते हो। यहाँ पर आपको ई वीज़ा की फैसिलिटी है, आप चाहो तो अपने लैपटॉप, अपने कंप्यूटर से ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हो। आपको किसी भी एम्बेसी, किसी भी कॉन्सुलेट में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप ऑनलाइन एप्लीकेशन करिए, जो वीज़ा है वो आपके ईमेल पे आ जाएगा, उसका आप प्रिंट आउट निकालिए, होटल की बुकिंग कराइए, होटल की बुकिंग लीजिए और कैश साथ में रखिए, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड साथ में रखिए और इंश्योरेंस कराइए। उसके बाद आप जा सकते हैं इन कंट्री में घूमने के लिए और सबसे अच्छा रहेगा। आपको ना तो लाइन में लगना है, ना आपको धक्का खाना है, बस केवल आपको ई वीज़ा अपने लैपटॉप से फॉर्म फिल के ले, फिल करके ले लेना है। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी आसान है ई वीज़ा, ई वीज़ा और वीज़ा ऑन अराइवल काफ़ी आसान रहता है। अगर आपको स्टिकर वीज़ा लेना है, कौन-कौन सी कंट्री है जहाँ का आपको स्टिकर वीज़ा लेना है, तो वही मैं आपको बता सकता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, धन्यवाद, थैंक यू सो मच अपना टाइम देने के लिए।